जिसे कार का कंट्रोल हमारे हाथ में है ऐसे ही अगर हम चाहे तो लाइफ का कंट्रोल भी हमारे हाथ में आ सकता है अब всего तब दिखोगे तो उनकी हालत ऐसी है कि उनकी गाड़ी अपने हापी चल रही है या कोई और चला रहा है सामने बैठ करके वो पीछे बैढ़े हैं व बाद चीक चला रहे हैं मेरी ये प्राप्लम जो इस वझे से मैं गाड़ी को अपने 사ब से नहीं चला पारा है आपको पता नहीं मेरी सिच्फेशन क्या है यह होता है तो हम कभी भी गाड़ी का कॉंट्रोल नहीं लेते हैं लेते हैं क्योंकि डर लगता है कि अगर गाड़ी हमने खुद चलाई तो एक्सिदेंट होने की रिस्पॉंसिमिलेटी हमारे उपर देखो जो ट्राफिक रूल्स है वो किस पर लागू होते हैं जो गाड़ी चलाता है जो पीछे बैठा होता है इसलिए लोग डरते हैं अपनी लाइफी गाड़ी खुद चलाने में कि कलको ठुकी तो मेरे उपर आजाएगा कोई और चला रहा है तो मेरे पिता जी चला रहे हैं तो आपकी वैसे मैं बरबाद हुआ सीधी सी बात है ना कि आप जो कह रहे थे मैंने किया लेकिन देखो उसके बाद भी मेरे कुछ नहीं हो आपने मेरी लाइफ खराब कर दी मैं जो कह रहा था वो मुझे करने देते तो पता नहीं सिखों से जादे तो मेरे विष्तेदार गिर गया है लाइफ में सब का स्ट्रगल होता है हम लोग के भी लाइफ में बहुत बहुत तकलीफ है आई थी जिन्दगी में इतने तकलीफ देखे कि अब अगर तकलीफ नहीं होता है तो तकलीफ होता है जिन्दगी में उस मुकाम पर लाकर छोड़ा है जहां पसंद तो बहुत कुछ है लेकिन चाहिए कुछ भी ले जाए कि अच्छा कुछ नहीं है याद रखना कितिना भी कि क्लासे लेलो सब कुछ लिलो जब तब तुम खुछ से धान नहीं लगाओगे ना पाहई पर कुछ से बैठ के रिवीजन नहीं करोगे उसको कुछ फैदा नहीं है कुछ से बैट एक इसिस क्लियर बहुत बढ़िया तो वो बहुत ज़रूरी है और at least 8 गंटे आपको निकालने अपनी सल्स टड़ी गरी 6 गंटे अब क्लासे ले लो बहुत है बाकी के लिए नोट्स वोर्स खाना पीना सोना हो गया